अच्छा भाई, let's start with a new chapter. हम लोगों ने लास्ट जो चैप्टर किया है that is your assembly language, और असेंबली लैंग्वेज के बाद जो है हम लोग जो चैप्टर करेंगे that's your monitoring and control system and bit manipulation. अच्छा, ये जो चैप्टर है पहले इसको गौर से सुन लो भाई कि ये 9608 को जो आप लोगों का पुराना कोड था उसमें ये नहीं था। ये Bit Manipulation और monitoring Control System ये आपके पेपर 3 में होते थे इन योर ए टू, सही है। तो वहाँ से उठा के एग्जामिनर को कुछ हुआ और उसने Paper 1 में लेकर आ गया इसको, ठीक है। तो अब, अब जो monitoring Control System है that's in your Paper 1, Paper 1 के अंदर क्वेश्चन आते हैं, Bit Manipulation Paper 1 के अंदर है। अच्छा, they are two different, uh, topics, monitoring control system और Bit Manipulation दो अलग अलग जगहों पे तुम लोग को मिलते हैं। मैं ज़रा सिलेबस दिखा दूं तुम लोगों को जल्दी से, एक जल्दी से हम सिलेबस देख लें अपना। अच्छा, ये हमारा सिलेबस है, इसमें अभी तक हम लोगों ने जो चीज़ कवर की थी that's your assembly language. Assembly language में ये सारी चीज़ें हम लोगों ने डिटेल में सारी चीज़ें की हैं। उसके बाद जो चीज़ रह गई है आप लोगों की, इट इज़ 4.3, सही है। तो 4.3 जो है ये है आप लोगों की Bit Manipulation. Bit Manipulation को आज हम लोग स्टार्ट करेंगे, तो इसकी अराउंड 3 क्लासेस होती हैं, तो होपफुली दिस वीक हम लोग जो है Bit Manipulation ख़त्म कर पाएँ। लेकिन मैं एक काम करता हूँ कि मैं इस चैप्टर के साथ जो है हम एक चैप्टर और मिक्स करके पढ़ते हैं, that is your monitoring control system. हाँ, let me show that to you as well. तो ये दो चीज़ें जो हैं वो हम एक साथ पढ़ते हैं, उसकी एक वजह है दिस वन। तो ये हार्डवेयर के अंदर एक सब टॉपिक है आप लोगों का monitoring Control System, जिसमें कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं, तो इसी के साथ ही ये ख़त्म हो जाती हैं, इतनी ज़्यादा कुछ है नहीं है एज सच, इसमें कुछ इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हम लोग ये चीज़ देखेंगे monitoring Control System, उसके बाद आप लोगों का जो Bit Manipulation है उसको हम लोग मिक्स करके स्टडी, स्टडी करेंगे। क्यों, उसकी एक वजह मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को, क्योंकि Bit Manipulation के अंदर ना वो आप लोगों से एक चीज़ बोलता है, that is show understanding of how bit manipulation can be used to monitor slash control a device. तो वो एक तरीके से तकरीबन मिक्स होके ही सवाल दे रहा होता है आप लोगों को। तो मैंने इसके पास पेपर्स कंपाइल किए हुए हैं फ्रॉम पेपर 3, तो हम पेपर 3 से इसके पास पेपर्स देखेंगे। और आप लोगों के रिसेंट भी अब तो अच्छे खासे सवाल आ चुके हैं इसके जो 9618 के अंदर है, तो वो हम कोशिश करेंगे कि एंड में अटेम्प्ट कर लें उनको भी, सही है। तो अब एक फुल स्पीड में तेज़ काम करेंगे क्योंकि it's, it's a very easy topic, कुछ ऐसा सच प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए इसमें किसी को भी। तो let's start with this chapter. Okay जी, बिस्मिल्लाह। अच्छा, इसमें मुझे थोड़ा सा टाइम लग जाएगा क्योंकि मैं इसके जो नोट्स हैं वो हम कॉपी पेस्ट करने के बजाय हम खुद हैंड रिटन नोट्स बनाएंगे, तो हो सकता है कि इसमें जो है वो टाइम कंज्यूम हो थोड़ा, कोई मसले की बात नहीं है, लेकिन एक दफ़ा बन जाएगा तो अच्छा हो जाएगा, आप लोगों को भी इसका फिर पीडीएफ मिल जाएगा। चलो भाई, let's start with monitoring control system. पहले हम लोग करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग शिफ्ट कर जाएंगे इनटू योर Bit Manipulation, उसके किस, किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। इट्स वेरी इजी। आप लोगों की चैट भी मैं ओपन ही रखता हूँ, तो अगर कोई क्वेरी हो तो पूछ लेना। चलो लेट्स स्टार्ट।
ओके जी, हाँ बेटा मादी, सही है। हम कर रहे हैं monitoring, ओ my God खूबसूरत writing, monitoring and control system. तो पहले हम लोग करेंगे monitoring And Control System. चलो सबसे पहली चीज़, इस चीज़ को समझते हैं कि what is the difference between monitoring, monitoring और उसके बाद आप लोगों का जो Control System है उसमें फ़र्क क्या होता है, सही है। अच्छा, अब बाकी सब जो सवाल आते हैं तुम लोगों के वो एंड पे देखेंगे। अब सबका फोकस मुझे यहाँ चाहिए, इस टॉपिक पे ही सबका फोकस हो, तो जो सवाल इससे रिलेटेड होंगे वो आप लोग पूछोगे, और जब मैं बोलूँ जब पूछोगे। चलो let's start. अभी हम लोग जो मेन फोकस करेंगे ना, पहले हम लोगों ने ये चीज़ समझना है कि भाई monitoring किसे कहते हैं, फिर Control System किसे कहते हैं, ये दो अलग-अलग चीज़ें क्यों हैं। तो वैसे तो इनके नाम के अंदर सारी चीज़ें हम लोगों को समझ आ जानी चाहिए अगर थोड़ी बहुत अकल आप लोगों के अंदर मौजूद हो तो। तो ज़रा पहले सबसे पहला काम हम यही करते हैं कि ज़रा इसका डिफरेंस समझते हैं। What is the difference, इसके बारे में पहले मैं बात करता हूँ, फिर तुम लोगों को लिखवाऊंगा मैं। What is the difference, क्या राइटिंग है, between monitoring and control system. चलो मैं लिखवाता हूँ इसको, इसकी टेंशन नहीं, पहले ज़रा बात कर लेते हैं थोड़ी बहुत इसके बारे में। अच्छा, जब भी हम लोग बात करते हैं monitoring And Control Systems की ना, तो इसमें कुछ चीज़ें आप लोग समझो मेरे साथ। पहले ज़रा थोड़ा बहुत लिंक करने की कोशिश करो इस चैप्टर के साथ कि हम पढ़ क्या रहे हैं और हम करना क्या चाह रहे हैं इसके अंदर। देखो, हम लोगों के पास ना कुछ चीज़ें जो हैं वो जैसे जैसे आप लोगों की टेक्नोलॉजीज जो हैं वो ग्रो होती जा रही हैं, और उसके बाद हम लोग आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो हैं वो ऑटोमेशन की तरफ जा रहे हैं। ऑटोमेशन से मतलब क्या है मेरा कि हम लोगों की फिजिकल प्रेजेंस वहाँ पे होना ज़रूरी ना हो, और वो काम जो है जो भी हम लोग करवाना चाह रहे हैं, जो हम पहले खुद करते थे, अब वो जो है वो हम चाह रहे हैं कि कोई कंप्यूटर करे या कोई, कोई ऐसा सिस्टम डिज़ाइन हो जाए जो वो हम लोगों को करके दे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर पुराने ज़माने में देखो तो वो होता क्या था कि जितने भी फार्मर्स होते थे, फार्मर्स क्या करते थे, फार्मर्स जाते थे हर एक एक चीज़ को चेक करते थे खुद ही, उसकी सॉइल की क्वालिटी को चेक किया जाता था, उसके बाद आप लोगों का वाटर के जो वाटर लेवल्स हैं उसको चेक किया जाता था। आपके ये फार्मर्स जो थे वो खुद जाते थे और खुद जाके फिजिकल जाते थे, फिजिकल सारी चीज़ों को खुद चेक करते थे। तो ये पुराने ज़माने की चीज़ें थी, लेकिन अब जो है वो आहिस्ता आहिस्ता हम लोगों के पास सेंसर्स बन रहे हैं। सेंसर्स के बाद हम लोगों के पास बहुत सारी चीज़ें ऐसी बन गई हैं जो कि हम लोगों का सिस्टम जो है हम ऐसा बना देते हैं कि वो ऑटोमेटिक हो जाता है सारी चीज़ें। तो अब फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं, हम पाकिस्तान की बात नहीं कर रहे, हम बाहर की बात कर रहे हैं, इंटरनेशनल जो फार्मिंग होती है, सही है। पाकिस्तान में तो अभी भी वही कदीम ज़माना चल रहा है। तो अगर हम इंटरनेशनल लेवल की जो फार्मिंग है उसमें क्या होता है, तो वो उसमें हर चीज़ के उन्होंने सेंसर्स लगाए हुए हैं। आपका सॉइल सेंसर है, पीएच जो चेक करता है आप लोगों का, फॉर एग्जांपल हर एक एक सेंसर लगे हुए हैं। अच्छा, अब दो चीज़ें होती हैं, एक होता है हमारे पास monitoring, monitoring का वर्ड पे फोकस करो, सिर्फ और सिर्फ Monitor करना, सही है। And then you have your control system. तो ये दो तरीके की टेक्नोलॉजीज हमारे पास मौजूद होती हैं। अच्छा, अगर इसको मैं समझाऊं थोड़ा बहुत रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल के अंदर, तो समझ लो तुम, अम, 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 किस तरीके से समझा सकते हैं। देखो फॉर एग्जांपल ऐसी रैंडम एग्जांपल ले लेते हैं कोई हम, आ, अगर सपोज करो तुमने बेबी सिटर कोई हायर किया है, सही है, फॉर एग्जांपल ऐसी रैंडम एग्जांपल है भाई, कोई जज मत करे मुझे प्लीज़ इस पे। तो अगर फॉर एग्जांपल किसी एक बंदे को तुमने हायर किया है, वो तुम्हें बता रहा है कि अच्छा भाई आ, अब आपके बेटे ने जो है वो खाना खा लिया है, सिर्फ आपको वो अपडेट्स दे जा रहा है, बस सिर्फ अपडेट्स दे रहा है और कुछ भी नहीं कर रहा कि भाई हाँ अब आपके बेटे ने खाना खा लिया है, हाँ अब वो रो रहा है, हाँ अब वो गिर गया है, हाँ अब वो उठ गया है, बस सिर्फ और सिर्फ अपडेट्स दे रहा है, कुछ कर नहीं रहा है, बस एक तरीके से कैमरे की तरह वो आप लोगों को देखे जा रहा है, देखे जा रहा है, दैट्स इट। और आपको अपडेट करे जा रहे हैं, बार बार बताया जा रहा है कि अच्छा अब ये, अब ये चीज़ हो चुकी है, अब ये चीज़ हो चुकी है, अब ये इवेंट हो चुका है, अब ये इवेंट हो चुका है। अब दूसरा सिनेरियो कौन सा होता है कि आपने प्रॉपर कोई बेबी सिटर हायर किया है जो आप लोगों को यार बिल्कुल भी रिलेट नहीं कर पाओगे इस एग्जाम्पल से, तुम लोग क्या हो गया मुझे, चलो बस बर्दाश्त करो, बस समझ आ जाएगी। चलो तो अब तुम लोगों ने क्या किया, full high level baby sitter जो है वो आ, तुम लोगों ने हायर किया है, जो कि क्या कर रहा है, तुम लोगों को अपडेट्स भी दे रहा है और उसका सोल्यूशन भी निकाल रहा है। फॉर एग्जाम्पल, सही है, कर लो यार अभी फिलहाल के लिए हायर कर लो यार, टेंशन नहीं लो, अपने भाइयों के लिए कर लेना, ठीक है, हद हो गई। अच्छा तो अब तुम लोगों ने क्या किया है कि एक नया तुम लोगों ने Control System में समझाने की कोशिश करूं। अभी जो मैंने एग्जांपल बताई that's your monitoring. Monitoring मतलब सिर्फ आपको वैल्यूज बताए जा रहे हैं, वैल्यूज बताए जा रहे हैं। अब अगर मैं बात करता हूँ Control System की, इसको मैं फार्मिंग से भी लिंक करके बता दूंगा, वो तुम लोग इजीली रिलेट कर पाओगे। तो अब Control System की अगर हम बात करते हैं, उस सेम बेबी सिटर को तुमने क्या बोला हुआ है कि अच्छा अगर ये रोए तो ये वाला काम कर देना, अगर ये हो, इसमें इफ की कंडीशंस लगती हैं बहुत ज़्यादा कि फॉर एग्जाम्पल अगर ये टाइम हो जाए तो इसको ये दे देना। तो अब वो क्या कर रहा है, वो कंट्रोल भी कर रहा है चीज़ों को। तो अब ये हम लोगों का कहलाता है Control System. अच्छा फिर से गौर से सुनो, जो सिर्फ और सिर्फ चीज़ें आप लोगों को दिखा रहा है, कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर रहा है, दैट्स योर monitoring सिस्टम। अगर मैं बोलता हूँ वो चीज़ों को कंट्रोल भी कर रहा है और इनपुट को ले रहा है, आउटपुट को कंसिडर कर रहा है, फीडबैक को कंसिडर कर रहा है, तो दैट्स योर Control System. अच्छा सर फार्मिंग की बात कर लेते हैं। तो फार्मिंग में क्या होता है, फार्मिंग में आपके दो सिनेरियोज हैं। एक है monitoring. Monitoring में क्या हो रहा है कि भाई वो सॉइल मेजर कर रहा है, सॉइल और वाटर लेवल मेजर कर रहा है, वाटर लेवल से समझ लेते हैं, वाटर लेवल मेजर कर रहा है और वो आपको बस बता देता है कि भाई हाँ ये वाटर लेवल हो चुका है। फिर आप जाते हो, आप खुद ही फिजिकली खुद जाते हो, खुद जाने के बाद अच्छा फिर उसका वाटर लेवल फिक्स कर देते हो, खुद जाके पानी डाल देते हो या पानी जो है वो निकाल लेते हो फॉर एग्जाम्पल, सही है। अब अगर Control System होता, तुम लोगों ने क्या किया हुआ, कोई नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हो तुम लोग, स्प्रिंकलर्स इस्तेमाल किए हुए तुम लोगों ने फॉर एग्जाम्पल, और जैसे ही वो पर्टिकुलर वाटर लेवल रीच होगा ना, कोई भी वाटर लेवल रीच होता है, जैसे उसका, उसकी मिनिमम हमने रेंज सेट कर दी थी कि भाई फिफ्टी लीटर्स ऐसी रैंडम यार कहाँ से मैं, कहाँ से एग्जांपल्स आ रही हैं, बस ऐसे ही समझ लो फिफ्टी लीटर से पानी नीचे नहीं जाना चाहिए, अगर जाएगा तो स्प्रिंकलर ऑन हो जाएंगे, अगर मतलब इफ की कंडीशंस, तो if the water level is less than fifty तो एक्चुएटर, एक्चुएटर क्या कहलाता है? एक्चुएटर एक ऐसी डिवाइसेस होती हैं जो कि आप लोगों के सिस्टम को एक्शन परफॉर्म कर रही होती हैं उसके अंदर। जैसे हमारे पास स्प्रिंकलर है, स्प्रिंकलर हमारा एक एक्चुएटर की तरह काम कर रहा है, सही है। तो अब स्प्रिंकलर जो है वो खुद ही ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, तो दैट्स आपको वो Monitor भी कर रहा है और चीज़ों को कंट्रोल भी कर रहा है। तो that's the basic difference in monitoring system and control system, सही है। बिल्कुल हो सकती है, बिल्कुल। वाटर लेवल जो है वो डैम्स के अंदर भी इस्तेमाल होता है कि अगर वो पर्टिकुलर ज़्यादा लेवल हो जाए तो आप उसके जो गेट्स हैं वो ओपन कर दो, ऑटोमेटिकली गेट्स ओपन हो जाएंगे, तो दैट्स योर Control System, सही है। अगर वो सिर्फ आपको Monitor करके बता रहे बेटा ये वाटर लेवल इतना हो चुका है, तो दैट्स योर monitoring सिस्टम। अगर कोई चीज़ परफॉर्म नहीं कर रहा है एक्शन, सही है। तो ये बहुत एक ऐसी रैंडम क्वेश्चंस आते हैं इसके, आप लोगों से वो सवाल करता है, वो दो सिस्टम्स बता देगा, वो आप लोगों से पूछेगा कि भाई इसमें से कंट्रोलिंग कौन सा है, मतलब Control System कौन सा है, इसमें से monitoring सिस्टम कौन सा है, वो आप लोगों को पता होना जरूरी है, जरूरी। चलो लेट्स राइट अबाउट दिस, थोड़ा बहुत लिखते हैं इसके बारे में। ये आप लोगों की मार्क्स है, तो I hope you memorize this. Monitoring वैसे तो करने की जरूरत नहीं है याद इसको, it's like very simple. Monitoring only gathers information, information को सिर्फ गैदर करता है, but control system, but control system also performs action. Monitor भी करते हैं और एक्शन भी परफॉर्म करते हैं। सर जिस तरह प्रिंट यूज होता है पीसी ना मैसेज डिस्प्ले करने के लिए, वैसे ही एक्चुएटर टास्क के लिए यूज होता है। बिल्कुल ऐसे ही है, कुछ भी चीज़ परफॉर्म करवानी है तो वो एक्चुएटर मोटर्स की तरह होती हैं, वो चीज़ों को ऑन और ऑफ करती हैं, इस तरीके से चीज़ें होती हैं, सही है। Output in a control system, output in a control system, in a control system can affect, can affect the input There is no feedback. अच्छा, फीडबैक के बारे में ना और डिटेल में बात करेंगे, इट्स वेरी सिंपल ऑल्दो, लेकिन फिर भी अलग से भी इसके बारे में बात करेंगे। There is no feedback. Feedback क्या होती है वैसे, अगर तुम लोग जनरली बताओ मुझे ज़रा चैट पे, फीडबैक की टर्म से क्या समझ आता है? जैसे हमने कोई चीज़ ऑर्डर परचेज करते हैं तो उसका फिर हम फीडबैक देते हैं कि ये चीज़ हमारा एक रिव्यू समझ लो, चलो ठीक है, तो बस बेहतरीन। तो हम जब वैल्यूज़ को रीड करते हैं ना, जब हमने वैल्यूज़ को रीड किया तो हाँ समझ लो, तो वैल्यूज़ जब रीड करते हैं तो उसका एक फीडबैक देते हैं कि अब ये चीज़ यहाँ तक पहुँच चुकी है, मतलब वाटर लेवल यहाँ तक पहुँच चुका है, या आप लोगों का टेम्परेचर लेवल यहाँ तक का पहुँच, यहाँ तक पहुँच चुका है। तो monitoring system में फीडबैक का कोई ताल्लुक नहीं है, सही है, उससे हम लोगों को इफेक्ट नहीं करता हम लोगों के आउटपुट्स पे। जो कंट्रोल, Control सिस्टम्स होते हैं उसमें बिल्कुल आप लोगों का फीडबैक पे रिलाई कर रहे होते हैं। जो हम लोगों का आउटपुट जनरेट हुआ है वो एक तरीके से हम लोगों की चीज़ों को ऑल्टर करेगा, चेंजेस करेगा, कंट्रोल करेगा। तो there is no feedback in a monitoring system, सिर्फ वो monitor कर रहा है। There is no feedback in a monitoring system. देखो फीडबैक जो होता है ना, इसको डिस्प्ले करने से कंफ्यूज मत हो जाना। फीडबैक दिया क्यों जाता है, इस चीज़ का कॉन्सेप्ट को समझो। फीडबैक दिया इसलिए जाता है ताकि आप इम्प्रूवमेंट कर सको। जैसे अगर मैं तुम लोगों से फीडबैक मांग रहा हूँ कि भाई मेरी क्लासेस में क्या इशू है, तो जब मैं फीडबैक मांग रहा हूँ तो इसका मतलब ये है कि मुझे कोई चीज़ अपनी इम्प्रूव करनी है, that's the reason I am asking for the feedback. अगर मैं इसे बोलूँ कि भाई मुझे सिर्फ बताओ, मुझे कोई चीज़ इंप्रूवमेंट नहीं करनी है, तो that's not considered as a feedback, सही है। There is no feedback in a monitoring system, in a monitoring system. Monitoring system में फीडबैक नहीं होता हमारे पास, but a control system, control system. अच्छा, मैं कोशिश करूँगा कि कल से जो है वो नोट्स में ऑलरेडी लिख के रख लूँ ताकि टाइम ज़ाया ना हो। रिलाइज ऑन फीडबैक, आज के लिए बर्दाश्त कर लो, चलो ओके जी। अच्छा, अब ज़रा कुछ एग्जांपल्स देखते हैं हम लोग जल्दी से। एक सवाल आप लोगों ने जवाब देना होगा। ओके जी, ज़रा मैं एक सवाल आप लोगों का बना लूँ यहाँ पे, थोड़ा सा तेज़ करेंगे काम हम इसमें। How many? 1 2 3 4 5, 5 boxes. बस सिर्फ मैच करवाने तुम लोगों से, जल्दी जल्दी काम करेंगे। 1 2, let's duplicate this, copy and paste. एक सेकंड ऊपर करें, क्यों करूं भाई, क्यों करूं, किस खुशी में करूं, करता हूं बेटा एक मिनट को, चलो सही है, देख लो।
सही है, चलो बेहतरीन। अच्छा भाई मैच करवाने हैं आप लोगों से बॉक्सेस वगैरह, तो ज़रा फोकस रखना मेरे साथ। ओके जी, ओके जी, ग्रीन के साथ कौन सा कलर अच्छा लगेगा? अच्छा ऊपर वाला जो है that's your control system and the down one is your monitoring system. अभी से जवाब मत देना, एक एक करके पूछूंगा तो उस वक्त जवाब देना, सही है? कोई तीस मार खान बनने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, बराए करम तहम्मुल रखिएगा। अभी कोई जवाब नहीं देगा। Car speed display, aeroplane, auto pilot, roller coaster, roller coaster. Pass पर का सवाल है by the way. And then you have recording the rainfall, recording the rainfall. Let me increase the size. अच्छा जी, recording the rainfall. Then we have the last one which is robot loading. चलो भाई जल्दी से मेरे साथ मैच करवाएंगे सब। द फर्स्ट वन, अगर हम बात करते हैं कार स्पीड डिस्प्ले के बारे में, तो is it a control system और is it a monitoring system? सबका जवाब चाहिए, जरा सब चैट पे एक्टिव हो जाओ मेरे साथ। जाग जाओ लड़कों, जल्दी जागो, चलो सबका जवाब चाहिए, सबका जवाब चाहिए। अब्दुल समद साहब फिर से सोचो गौर से, डिस्प्ले, कार स्पीड डिस्प्ले, सुकून से सोचो। चलो मोहम्मद बिलाल साहब, कार स्पीड डिस्प्ले, सुकून से सोचो इसके बारे में, सिर्फ और सिर्फ डिस्प्ले करवाना है। The answer is monitoring system है बेटा, सिर्फ दिखा रहा है, दैट्स इट। नहीं नहीं, अपने से इतना मत सोचो, पैनल वैनल सिर्फ दिखा रहा है, कार स्पीड डिस्प्ले की बात हो रही है, सही है। तो it is monitoring system. Let me connect this real quick.
कार स्पीड डिस्प्ले को हमने कनेक्ट कर दिया monitoring system से। चलो एरोप्लेन ऑटो पायलट, चलो ऑटो पायलट करवा रहे हैं हम लोग, कुछ एक्शन हो रहा है, तो जवाब दो सब जल्दी जल्दी। That's your control system. बेहतरीन जवाब सबका, बेहतरीन भाई बेहतरीन। कहाँ से पढ़ रहे हो आजकल तुम लोग? चलो अल्लाह अकबर। अच्छा रोलर कोस्टर, जल्दी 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 जल्दी। शहर यार क्या हो गया बेटा? बेटा रोलर कोस्टर में कुछ एक्शन परफॉर्म हो रहा है या नहीं हो रहा? बस इस, इसके बारे में सोचो, इतना क्यों तुम लोग सोच रहे हो? कुछ भी नहीं सर, वाह भाई वाह। बेटा it is control system, speed वगैरह कंट्रोल करना है, वेट को चेक करके उसको कंट्रोल करना है, बहुत सारी चीज़ होती हैं। तो it is your control system. तो let me attach this as well. मतलब कोई हद होगी, कोई अगर इसमें भी गलती करेगा तो अल्लाह बचाए उसको बस। Recording the rainfall, recording the rainfall, recording the rainfall, सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्ड कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं हम लोग, सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्डिंग का कॉन्सेप्ट है। तो that's your monitoring system. बेहतरीन जवाब, बेहतरीन। Okay the last one, robot loading. जल्दी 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 बेटा, लोड कर रहा है, कोई एक्शन परफॉर्म कर रहा है रोबोट, सही है। तो कुछ देखो ना इसमें, खुद खुद गौर से देखो ना कि loading, loading is a action, तो कोई एक्शन की बात हो रही है तो that's mean it's a control system. तो यहाँ से इसको अटैच कर दो Control System पे। तो मेन चीज़ क्या है, इसके लिए एक हिंट ले लो भाई मुझसे, बस दैट्स दैट्स द बेसिक। बेहतरीन अब्दुल्ला। बस बेसिक क्या है इसकी कि जहाँ एक्शन मिल जाए आप लोगों को, जहाँ वर्ब मिल जाए, तो दैट्स योर, आप लोगों का कोई चीज़ एक्शन परफॉर्म हो रहा हो उस रीडिंग्स की वजह से, सही है, तो दैट्स योर Control System. जैसे recording the rainfall, recording the rainfall में एक्शन हो रहा है, इसमें कंफ्यूज मत हो जाना कि रिकॉर्डिंग द रेनफॉल में सर ने कहा था एक्शन हो रहा है तो कंट्रोल पे लिख जाओ, भाई नहीं, अल्लाह से डरो थोड़ा बहुत, अपने बेसिक कॉन्सेप्ट सही रखो। कोई भी चीज़ रीडिंग्स लेने के बाद कोई एक्शन परफॉर्म किया जाए तो दैट्स योर Control System. सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्ड कर रहे हो, मेजर कर रहे हो, डिस्प्ले करवा रहे हो, तो दैट्स योर monitoring system. चलो आगे बढ़ते हैं चीज़ों को लेके। अब हम दो चीज़ों के बारे में गुफ्तगू करेंगे।
The first one is your sensors and then we are supposed to talk about actuators. ये दोनों पे हम बात करेंगे, दोनों को साइड बाय साइड लेके चलते हैं, कंपेयर करते हैं कि हमारे पास सेंसर्स क्या होते हैं, एक्चुएटर्स क्या होते हैं, और कुछ टाइप्स ऑफ सेंसर्स के बारे में बात करनी है, हार्डवेयर्स के बारे में बात करनी है और फीडबैक के हवाले से बात करनी है। इसके सवाल बड़े अजीब अजीब तरीके से आते हैं, तो मैं एक तुम लोगों को एक की टाइप देना चाह रहा हूँ। अगर आज की क्लास में monitoring Control System ख़त्म हो गया ना तो मज़ा आ जाएगा, सही है। तो let's start with your sensors and actuators. चलो भाई, चलो भाई, चलो भाई, चलो भाई, let's do sensors and your actuators. Actuators क्या होते हैं जरा इसके बारे में समझो मेरे साथ, पहले थोड़ा बहुत एक्चुएटर्स के बारे में बात कर लेते हैं। कैन यू शो डेफिनेशंस? किस चीज़ की इब्राहिम, किस चीज़ की डेफिनेशंस? जल्दी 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 जल्दी। चलो पहले मैं सेंसर्स लिख रहा हूँ, जब तक तुम अपना क्वेश्चन लिख लो इब्राहिम, मैं जवाब देता हूँ फिर। सेंसर्स क्या होते हैं भाई, जल्दी से पहले लिखते हैं इसके बारे में, फिर बात करेंगे। मैं मैं लिखवा लिखवा रहा हूँ, पहले इसको देखो फिर इसके बारे में बात करते हैं। अब फिजिकल क्वांटिटी, अब फिजिकल क्वांटिटी, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी हो, सच एज, सच एज टेम्परेचर, जैसे कि टेम्परेचर हो गई आप लोगों की, then you have your speed, then you have your moisture, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं यार इसमें, oxygen level, oxygen level are measured by, TV के रिमोट में भी सेंसर्स होते हैं, बिल्कुल होते हैं बेटा। टीवी के रिमोट में सेंसर्स नहीं होते, आई थिंक टीवी का जो सिग्नल कैचर है ना उसमें सेंसर होगा। यस, ऑक्सीजन लेवल आर, हाँ इंफ्रारेड सेंसर होंगे, लेकिन वो टीवी का जो एक, एक छोटी सी वो जहाँ पे तुम लोग बचपन में हाथ रख देते थे ना ताकि कोई चैनल चेंज ना करे तुम लोगों का, हाँ बस जो रेड कलर का बल्ब होता है, यस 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 यस, तो that's your sensor. Oxygen level are measured by सेंसर्स। चलो याद कर दिया। इसमें हम लोग इस्तेमाल करते हैं, चलो पहले एक्चुएटर्स लिख लें फिर मैं बात करूँगा इसके बारे में। अच्छा एक्चुएटर लिखो भाई मेरे साथ, एन एक्चुएटर, अभी दोनों डिस्क्राइब करूँगा, समझाऊँगा, टेंशन नहीं, पहले लिख लो। An actuator is a component, is a component of machine that is responsible, that is uh, responsible, that is responsible for moving and controlling a mechanism. It receives, it receives a signal from processor. Processor जो है वो उसको सिग्नल देता है एंड एडजस्ट, कौन सा भाई, नीचे से काम करता हूँ भाई, क्या हो गया? <laughs> It receives a signal from processor and adjust letter E. तो और किस तरीके से करते हैं तुम लोग, ऊपर से करते हो? ऐसे ही तो बनाया जाता है, ऐसे कौन बनाता है भाई, हद हो गई। कोई ऐसे ई बनाता है क्या तुम लोग में से ऊपर से? नहीं भाई, ना भाई है ना, क्या मतलब है, मैं उल्टा बनाता हूँ। <laughs> अच्छा क्या नीचे से ही बनता है इस तरीके से? दो गई, गलत है ये। <laughs> ये क्या है, मैं नहीं, मैं, मैं रूल्स नहीं फॉलो करता भाई। अच्छा चलो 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 चलो, बस ई बनना चाहिए। कोई फर्क पड़ता है ना तो तुम लोग पढ़ा रहे होते, मैं नहीं पढ़ा रहा होता। It receives a signal from processor and adjust Just a controlling device, just a controlling device. चलो अच्छा, चलो जल्दी से बात करते हैं इसके बारे में। एक्चुएटर्स क्या होते हैं और सेंसर्स क्या होते हैं भाई आप लोगों का? सेंसर्स, सेंसर्स पहले बात करते हैं, एक्चुएटर्स क्या होते हैं और सेंसर, हाँ चलो सेंसर्स के बारे में पहले बात कर लेते हैं हम लोग। सेंसर्स कोई एक ऐसी हार्डवेयर डिवाइस होती है हम लोगों के पास जो कि चीज़ों को मेजर करती है। मेजर कोई भी फिजिकल क्वांटिटी होगी, फॉर एग्जांपल कोई वाटर का लेवल हो गया आप लोगों का, कोई स्पीड है या टेम्परेचर है, आप लोगों का मॉइस्चर हो गया, ऑक्सीजन का लेवल हो गया, पीएच लेवल हो गया, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, प्रेशर हो गया और इंफ्रारेड हो गया। आप लोगों के पास बहुत सारे आप लोगों के सेंसर्स होते हैं। वो भी हम कोशिश करेंगे कि जितने मैक्सिमम लिस्ट डाउन कर सकें सेंसर्स को, उनके यूजेस के हवाले से भी आप लोगों से बात करता है वो आप लोगों से। <laughs> तो अब जो है वो चीज़, इस चीज़ को समझो कि वो आप लोगों से बोलता है कि इस पर्टिकुलर यूज़ में कौन सा सेंसर इस्तेमाल करना चाहिए, तो उनके नाम के अंदर ही सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। जैसे अगर मैं बोल रहा हूँ टेम्परेचर सेंसर, तो उसका कोई अलग से कोई नाम नहीं है जिसको तुम लोगों को याद करना पड़े। तो जाहिर सी बात है नाम में ही लिखा हुआ है भाई टेम्परेचर सेंसर, तो वो सेंसर जो है वो टेम्परेचर को मेजर कर रहा है। जो इंफ्रारेड सेंसर्स हैं तो फिर उसमें आप लोगों के, हाँ बेटा वैसे अगर जो सिलेबस की बात करूँ ना मादी, आप लोगों का बिल्कुल बिल्कुल आप लोगों के सिलेबस में जो है वो चार सेंसर्स लिखे हुए हैं, एहतियातन के तौर पे पढ़ लोगे तो कुछ हो जाएगा तुम्हें, ये बताओ पहले तुम। पास पेपर्स के अंदर जो पेपर थ्री, Paper 3 है ना, Paper 3 में जो पास पेपर्स के क्वेश्चंस हैं उसमें बहुत सारे सेंसर्स थे, सिर्फ ये नहीं है जो आप लोगों के सिलेबस में मेंशन हुए चार, तो और भी हैं जो कि आप लोगों को पता होने चाहिए, सही है। जैसे साउंड सेंसर है, इंफ्रारेड सेंसर्स हैं, टेम्परेचर है, प्रेशर, तो ये तो नाम के अंदर भी होता है। अगर मैं तुमसे बोलूँ ऐसा कौन सा सेंसर है जो कि साउंड को मेजर करेगा, तो भाई लिख देना साउंड सेंसर, बात ही खत्म, इतना सिंपल है। चलो, तो कोई भी चीज़ ऐसी हार्डवेयर डिवाइस जो कि चीज़ों को मेजर करती है, फिजिकल क्वांटिटीज़ को, उसको हम लोग कहते हैं सेंसर्स। अच्छा, सेंसर जो है ना वो एक चीज़ इस्तेमाल करती है, they basically use ADC. किसी को कोई पूरा टर्म पता है इसका एडीसी का? एनीवन पढ़ा होगा यार, कहीं ना कहीं तो पढ़ा होगा तुम लोगों ने। साउंड के अंदर भी पढ़ा है हम लोगों ने यार, ये साउंड के अंदर पढ़ा है, याद करने की कोशिश करो। This is analog to digital converter, analog to analog to digital, digital converter. अच्छा, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर क्या होता है, वो सेंसर्स के साथ ही अटैच हुए होते हैं एक तरीके से। अब एक तरीके सेंसर जो है वो वैल्यूज को रीड करता है जो कि फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं, वो फिर भेजता है किसको, एडीसी के पास। एडीसी क्या करता है, analogue to digital convert conversion करता है। मतलब एनालॉग डाटा को, क्या आप लोगों का कंप्यूटर एनालॉग डाटा को समझ सकता है? जो भी सेंसर्स वैल्यू को रीड कर रहा है क्या वो उसको समझ सकता है? जवाब है नहीं।
आपका सेंसर जो वैल्यूज को रीड करता है वो फिजिकल क्वांटिटीज को रीड करता है, that's your analogue data. Analogue data होता है आप लोगों का वो सारा। तो एनालॉग डाटा को जब भी आपको कंप्यूटर से समझाना होता है, किसी भी प्रोसेसिंग करनी होती है या कोई ऐसी कोई आप लोगों को कोई इंडिकेशन लाइट जलानी है, फॉर एग्जांपल अगर आपने कोई लेवल रीच हो गया तो मैं अलार्म ऑन करना है या कोई एक कोई ऐसी चीज़ करनी है तुम लोगों को। अच्छा एक सवाल है बाय द वे तुम लोगों से कि मेरा वाटर लेवल जो है वो पहुंच गया है बिलो फिफ्टी, सही है, और मैंने अपनी लिमिट सेट की हुई थी, if it is less than fifty तो आप लोगों ने क्या कर देना है, अलार्म ऑन कर देना। तो is it a controlling system या monitoring system? बहुत सोच समझ के जवाब देना। अलार्म ऑन हो रहा है लेकिन is it a controlling system और अ monitoring system? कैसे हो यार तुम लोग, कैसे हो, अकल नामी चीज ही नहीं है घुटनों में। मतलब अलार्म ऑन हो रहा है, इट्स अ monitoring system भाई, monitoring system है, कुछ भी कंट्रोल नहीं हो रहा है। क्या तुम लोगों का वाटर लेवल कंट्रोल हो रहा है? नहीं ना, इट्स इंडिकेशन। जो डिस्प्ले करवाने का कॉन्सेप्ट है वो तुम स्क्रीन पे दिखाओ या अलार्म, अलार्म से करो या तुम कोई लाइट ऑन कर दो। अलार्म ऑन होना is not controlling the environment ना बेटा। अलार्म ऑन होने से एनवायरनमेंट कंट्रोल नहीं हो रहा आपका। जो चीज़ सेंसर वैल्यूज रीड कर रहे थे ना, वो आप उसको कुछ कंट्रोल थोड़ी कर रहे हो। जो आपका इनपुट वैल्यूज आई हैं उसको तुम लोग चेंज थोड़ी कर रहे हो, राइट? इस चीज़ को समझो गौर से। अलार्म इज जस्ट डिस्प्ले करवा रहे हैं आप उसको कि अच्छा बेटा ये लेवल रीच हो गया, अब आप जाओ, अलार्म बज चुका है, फॉर एग्जांपल डैम का अलार्म बज चुका है, जाके गेट्स ओपन कर दो फिजिकली। तो you are, you are controlling yourself, तुम खुद जाके उसको कंट्रोल कर रहे हो। Alarm was just monitoring you, तुम्हें एक इंडिकेशन दे रहा था। तो it's not a controlling system, it's a monitoring system. Clear हो गया ये सब? चो सबको क्लियर हो गया? सब चो अल्लाह अकबर। हाँ, अगर फॉर एग्जाम्पल एक और एग्जाम्पल देता हूँ तुम लोगों को। मेरे पास एक रेड लाइट लगी हुई है और वो जैसे ही मेरी ऑक्सीजन लेवल जो है वो डिक्रीज हो जाता है मेरी लिमिट से, तो वो जो रेड लाइट है वो ऑन हो जाती है। तो is it a controlling system और a monitoring system? Is it a controlling system और a monitoring system? It's a monitoring system. सही है, तो सोचा करो थोड़ा बहुत इसके बारे में। चलो लेट्स स्टार्ट, आगे बढ़े चीज़ों को लेके। अच्छा, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर क्या करता है, जब आप लोगों की वैल्यूज जो हम रीड कर रहे हैं ना, वो हमें प्रोसेसर को चेक करवानी पड़ती हैं कि कभी भी रेंज जो होती है ना वो आपके प्रोसेसर में मेंशन हुई हुई होती है, वो सेंसर उसको डील नहीं करता है। सेंसर सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ वैल्यूज को एक तरीके से इनपुट की तरह काम कर रहा है, वो खुद कुछ भी नहीं करता है। वो जाता है और वो जाके प्रोसेसर को इन्फॉर्मेशन देता है, फिर प्रोसेसर उसके बारे में सोचता है, अच्छा हाँ अभी हमारा जो है वो लेवल क्रॉस नहीं हुआ है, अभी थोड़ी सी देर और रुकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हम लोगों का प्रोसेसर डील करता है। तो अभी आगे जाके हम लोग अभी फ़िलहाल आज ही इंशाल्लाह हार्डवेयर के बारे में पढ़ेंगे कि कौन कौन से हार्डवेयर चाहिए होते हैं आप लोगों को monitoring Control Systems के अंदर। तो वो सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। तो उसमें प्रोसेसर के बारे में भी बात होगी आप लोगों की। तो सेंसर सिर्फ और सिर्फ वैल्यूज़ को रीड करते हैं, जो एक्चुअल कंपैरिजन्स वगैरह होते हैं वो प्रोसेसर करके देता है आप लोगों को, सही है। तो प्रोसेसर कौन सी लैंग्वेज समझता है? It only understands digital values which is zero and one. तो आप लोगों का एडीसी कन्वर्टर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समझना कि आप लोगों का सेंसर जो है वो हमेशा वैल्यूज़ किसको भेजेगा? एडीसी के पास। एडीसी को किसको भेजेगा? ज़रा सब चार्ट पर बताएं मुझे। एडीसी वैल्यूज, एडीसी से वैल्यू कहाँ जाएगी? एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर के पास जाने के बाद वैल्यूज कहाँ जाएंगी? प्रोसेसर के पास। बेहतरीन जवाब आ गया। चलो चलो let's talk about actuators now. Actuators क्या होते हैं? एक्चुएटर्स आपकी मशीन्स के अंदर एक ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं, पूरी मशीन को हम लोग एक्चुएटर नहीं कहते हैं, सही है। एक्चुएटर एक ऐसी आप लोगों के कंपोनेंट्स होते हैं, मैकेनिज्म्स होते हैं जो कि आप लोगों की मशीन के अंदर होते हैं, जिसका काम क्या होता है? चीज़ों को एक तरीके से मूव करना या एक तरीके से कंट्रोल करना, ऑन और ऑफ करना, मोटर्स की तरह होते हैं, बिल्कुल टास्क एग्जीक्यूट करते हैं, बिल्कुल करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे बटन को ऑन करना है एसी का, अगर मेरा टेम्परेचर बहुत ज़्यादा वो हो जाता है, एक तरीके से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो I need to control it और मुझे उसको वापस से नीचे लेकर आना होगा, तो मुझे एसी ऑन करना है। तो अब एसी ऑन करना, बटन अलग चीज़ है, बहुत गौर से सुनना इस चीज़ को। Button is a different hardware device. मेरा जो बटन है that's not my actuator. बहुत गौर से सुनना, तुम लोग ये समझ लो कि मेरा बटन जो है वो मेरा एक्चुएटर है, नहीं। जो चीज़, जो कंपोनेंट मेरे बटन को ऑन और ऑफ करेगा that's your actuator. बहुत गौर से सुनना इस चीज़ को, फिर से सुनो, फिर से सुनो। माय बटन is not, जो ऑन और ऑफ करेगा is not your actuator. जो भी चीज़, जो मोटर या कोई ऐसी चीज़ लगाई हुई है जो कि उसको फौरन से एग्जीक्यूट होगी, घूमने लग जाएगी और मेरा बटन ऑन हो जाएगा या ऑफ हो जाएगा, जो चीज़ इस बटन को ऑन और ऑफ करेगी that's your actuator. एक और एग्जांपल देखते हैं, स्प्रिंकलर सिस्टम, सही है। स्प्रिंकलर सिस्टम लगाया हुआ है फार्मर ने। अब फार्मर जो है वो स्प्रिंकलर सिस्टम को इस्तेमाल कर रहा है। क्या मेरा sprinkler system is my actuator? जवाब है नहीं। जो उस स्प्रिंकलर सिस्टम को ऑन और ऑफ करेगा that's your actuator. सबको क्लियर हुआ ये चीज़? यस या नो? जल्दी से चार्ट पे आओ। जो चीज़ बटन को Monitor करती है उसे एक्चुएटर कहते हैं। Monitor जो करेगी बेटा that's your sensors, जो वैल्यूज को Monitor कर रही है। अब जो कंट्रोल करेगी आपके हार्डवेयर को, जैसे बटन है फॉर एग्जांपल, बटन को जो कंट्रोल करेगी, ऑन और ऑफ करेगी, कोई एक मोटर लगाई हुई मैंने, तो जो चीज़ इसको ऑन और ऑफ करेगा, दैट्स योर एक्चुएटर। एक और एग्जांपल ले लो, स्प्रिंकलर सिस्टम की एग्जांपल है। स्प्रिंकलर सिस्टम में क्या होता है कि अगर फॉर एग्जांपल सपोज करो वाटर लेवल बहुत ज़्यादा गिर गया है, मेरे, मेरी, मेरी जो फार्म है उसका अगर मेरे पास वाटर लेवल बहुत ज़्यादा गिर गया तो मुझे अपना स्प्रिंकलर ऑन करना है। क्या मेरा स्प्रिंकलर पूरा जो सिस्टम है, स्प्रिंकलर सिस्टम जो पानी को ऑन करेगा, वो सब चीज़ पानी फेंकेगा एक तरीके से सबको देगा, तो दैट्स वो हार्डवेयर डिवाइस मेरी एक तरीके से, क्या वो एक्चुएटर है? जवाब है नहीं, वो मेरा एक्चुएटर नहीं है, that's a different hardware device. लेकिन उस चीज़ को, उस एक्चुएटर को ऑन और ऑफ कौन कर रहा है? दैट्स योर एक्चुएटर। सही है, बेहतरीन। सर जैसे डैम में अगर वाटर लेवल राइज हो जाए तो जो मोटर्स दरवाजे खोलेंगी, बेहतरीन जवाब है बेटा। दरवाजों को हम लोग एक्चुएटर नहीं कहेंगे, जो दरवाजे खुल रहे हैं बंद हो रहे हैं, that's not your actuator. Actuator कौन है? जो उस दरवाजे को ओपन और क्लोज कर रही है। ठीक है, इज इट क्लियर? जल्दी से चार्ट पैक्ट हो मेरे साथ जरा। सर तो सेंसर monitoring, हाँ बे-, बेहतरीन, बिल्कुल ऐसे ही है। क्या तुम एक्चुएटर्स को, sir it's basically the machine doing the work, बेहतरीन मादी, चलो ये भी कह सकते हो तुम, हाँ कह लो मादी, ठीक है ठीक है ठीक है, दैट वर्क्स। चलो अब जरा ये बताओ, क्या एक्चुएटर्स monitoring सिस्टम में कोई काम है इनका? कोई काम नहीं है, कोई काम नहीं है monitoring सिस्टम में। It's a control system. Monitoring system में सेंसर्स का काम है। चलो एक्चुएटर्स जो है वो एक चीज इस्तेमाल करते हैं कभी कभी, दैट्स योर डीएसी। जैसे अलार्म ऑन करना है या कोई ऐसी चीज है या कोई, तो दे यूज डीएसी। डीएसी क्या होता है? डिजिटल टू एनालॉग। कभी कभी इस्तेमाल करते हैं, इट्स नॉट नेसेसरी कि हमेशा इस्तेमाल करें। फॉर एग्जाम्पल अगर अलार्म ऑन करना है, राइट, तो अलार्म ऑन करना मतलब उसको फिर ऑफ कोर्स मुझे एनालॉग सिग्नल्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, सही है, डिजिटल टू एनालॉग। लेकिन अगर मुझे किसी चीज़ को ऑन करना है, जैसे मेरी मोटर को ऑन करना है, तो वो डिजिटल सिग्नल्स में ही ऑन होगी, डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर। चलो ये हो गई जी एक्चुएटर्स के बारे में गुफ्तगू आप लोगों के साथ, सेंसर्स के बारे में गुफ्तगू। Let's talk about types of sensors और उनके यूजेस। ऑल्दो आप लोगों के सिलेबस में सिर्फ चार हैं और आप लोग सिलेबस पे बिल्कुल भी भरोसा मत किया करो। सिलेबस जो है वो एग्जामिनर कुछ कहता है, देता कुछ है, तो बराए करम पढ़ लोगे तो कुछ हो नहीं जाएगा आप लोगों को। ऑल्दो इसको ज़रूरत नहीं होती बच्चों को कभी भी, कोई, कोई भरोसा नहीं है अब एग्जामिनर पे भाई। टाइप्स ऑफ सेंसर्स, कौन कौन सी टाइप्स होती हैं उनके बारे में बात करेंगे और उनके यूजेस एंड देयर यूजेस।
चलो जी सर, ये एग्जामिनर आजकल इतना हार्टलेस क्यों यार? इसके कोई घर में मसला चल रहा है, मैं मालूम करके बताता हूँ। ओके जी, लेट्स स्टार्ट। पहला सेंसर हम लोग देखने जा रहे हैं, दैट्स योर टेम्परेचर। ये आप लोगों से ऐसी रैंडम क्वेश्चंस थे आप लोगों के पास पेपर्स के अंदर, पेपर थ्री के अंदर। तो जो मैंने पास पेपर्स टॉपिकल के कंपाइल किए हुए हैं तो वो इंशाअल्लाह आप लोगों को मिल जाएंगे जो पेपर थ्री से कंपाइल हुए हुए हैं, तो वो भी सॉल्व करने हैं। जो नाइन सिक्स वन एट में अभी रिसेंट सवाल आए हैं वो भी सॉल्व करने हैं। तो अच्छा, अच्छी तैयारी हो जाएगी इस चैप्टर की। It's a very easy chapter. पहले हम लोग बात करने जा रहे हैं टेम्परेचर सेंसर की। भाई जल्दी से सब बता दें क्या चीज़ मेजर करेगा ये, which value will it measure. बहुत मुश्किल सवाल है भाई, बहुत मुश्किल सवाल है। टेम्परेचर सेंसर क्या मेजर करेगा भाई? <laughs> टेम्परेचर मेजर करेगा ना, वाटर लेवल। <laughs> या अल्लाह, स्पेलिंग क्या होती है? हाँ सही है। Measures and record temperature. Sir, do you use English more often or Urdu? Arabic, bro, Arabic. And measures and record temperature. Temperature. नहीं नहीं भाई, उर्दू इस्तेमाल होती है घर में भाई, क्या हो गया है? <laughs> सर मैं आज क्लास लेने गया था, मज़ा नहीं आया तो रिकॉर्डिंग पे लगा के यहाँ आ गया। <laughs> अल्लाह अकबर। सर बाकी क्लास अरबिक में ले ला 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 अना मा फी मालूम अरबी। अल्लाह measures and record temperature. أنا معلوم عربي خلي شوية شوية. Measures and record temperature in a particular surrounding. Particular surroundings. चलो जी, ये हो गया जी टेम्परेचर। सर आप अरबिक कंट्री में रहते हैं? रहता था बेटा मैं, हम जद्दा में रहते थे, जद्दा में सात साल, सात आठ साल। Then we have pressure sensor. ये किस चीज़ को मेजर करेगा भाई? प्रेशर। नहीं नहीं, ये वो वाला नहीं है बेटा यार, ये फोर्स अपॉन एरिया वाला प्रेशर है। डिटेक्ट्स, यार फिजिक्स याद है मुझे, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। Pressure is equals to force upon area, वाह भाई वाह। Detects pressure, force applied on a particular area.
अच्छा डिटेक्ट्स प्रेशर, जल्दी जल्दी करते हैं भाई, चलो चलो टाइम नहीं। या चलो फिजिक्स भी पढ़ा देते हैं और बोलो तुम लोग। Detects pressure and measures it. हाँ दानियल तुमने मैथ की क्लास रिकॉर्डिंग पे लगा दी, अब इसको भी रिकॉर्डिंग पे लगाओ, तुम फुटबॉल खेलने जाओगे। अल्लाह से डरो थोड़ा सा, थोड़ा सा डरो बेटा। Detects pressure and measures it, can be used. अच्छा जब भी चीज़ों को ना Paper 1 के अंदर एक चीज़ दिमाग में रखो कि आप लोगों को जब भी हम बात करते हैं ना कोई भी थ्योरी की, तो ये मैं बहुत दफ़ा रिपीट कर चुका हूँ, मैं एक दफ़ा और कर रहा हूँ, कोशिश किया करो कि एग्जाम्पल ज़रूर लिखो, कुछ भी हो जाए कहीं से भी बनाओ एग्जाम्पल और लिख दो प्रेशर सेंसर की। जैसे फॉर एग्जाम्पल टेम्परेचर सेंसर कहाँ इस्तेमाल होगा, तुमने डिस्क्रिप्शन तो लिख दी, एग्जाम्पल बता दो उसकी कहाँ इस्तेमाल होगा, तो एग्जाम्पल लिख दो उसके साथ। वही टेम्परेचर सेंसर जो है वो ग्रीन हाउस में इस्तेमाल हो सकता है, बेहतरीन। वो कहीं आप लोगों का for example in your zoo इस्तेमाल हो, जू में इस्तेमाल हो सकता है, तो बहुत सारी जगह तुम लोग लिख सकते हो, स्टोरेज के अंदर इस्तेमाल कर सकते हो, डीएचए के घरों में। <laughs> ये अच्छा था। Pressure detects pressure and measures it, can be used, can be used. चलो तेज काम करते हैं। इन लिफ्ट्स, लिफ्ट्स के अंदर इस्तेमाल किया जा सक-, जा सकता है भाई आप लोगों का। प्रेशर कुकर मत लिख दो अल्लाह के बंदों, कौन सा प्रेशर कुकर लाए हो जिसमें प्रेशर सेंसर लगे हुए होते हैं। Can be used in lifts और इन फैक्ट्री, फैक्ट्रीज में भी इस्तेमाल हो सकता है। फिलिंग्स करते वक्त किसी चीज़ की, पैकेजेस के अंदर, सही है। Modern pressure cooker दो। Then we have infrared sensor. चलो भैया तेज काम करें। इंफ्रारेड सेंसर क्या करता है भाई? मोशन को डिटेक्ट करता है। They detect motions, they detect motion, can be used in security system, बेहतरीन। Can be used in ये सर्जरीज में यूज हो सकता है। सर्जरीज कहाँ से हो गया भाई? इंफ्रारेड से सर्जरीज हाँ होती हैं, बिल्कुल होती होंगी, ठीक है भाई मान लिया मैंने। Can be used in alarm system या ऑटोमेटिक डोर ओपनिंग सिस्टम भी लिख सकते हो। Can be used in alarm system होते हैं पाकिस्तानी घरों में, ये किसने कहा है?
भाई पाकिस्तान में होते हैं, कहाँ जी रहे हो तुम लोग भाई, चलते नहीं है वो अलग बात है, वो भी चोरी करके ले जाते हैं लोग। <laughs> अलार्म सिस्टम लगाया वो भी चोरी हो गया, वाह। साउंड सेंसर भाई बहुत मुश्किल चीज़ है यार ये। Detect sound, my god, detect sound बेटा भाई कहाँ इस्तेमाल हो सकता है? साउंड सेंसर्स बहुत जगह इस्तेमाल होते हैं, आप लोगों के होटल्स में भी इस्तेमाल होते हैं। जब कोई बंदा कदमों की आवाज़ें आती हैं ना तो दे बेसिकली लाइट ओपन हो जाती है। Detect sound can be used in hotel, वाह भाई वाह, मार्क्स की में भी ये एग्जाम्पल लिखी हुई थी। न्यू बॉर्न बेबीज के रूम में, बेटा आपको एक्सपीरियंस होगा इसका, अभी हमें नहीं है। सर इस स्पीड से चैप्टर एंड हो जाएगा आज। हाँ हाँ हो गया बस। Detect sounds can be used in hotels, या बस लिखना पड़ रहा है ना, that's the worst thing. Can be used in hotels for turning on lights. चलो जी साउंड सेंसर हो गया। Then we have pH sensor. यार इसके पहले नोट्स बनाए थे लेकिन उसकी राइटिंग खूबसूरत नहीं थी ना, आप लोग समझ रहे हैं ना, प्रोफेशनलिज्म समझ रहे हो आप लोग, नहीं समझ रहे हैं? अच्छा बताओ भाई पीएच का फुल फॉर्म बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। कैसे नालायक बच्चे बैठे हुए हैं यहाँ पे। पावर ऑफ हाइड्रोजन, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। पीएच का फुल फॉर्म मालूम कर रहा हूँ तुम लोगों से, यूज नहीं मालूम कर रहा। पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन ये कब से हो गया? पोटेंशियल होता था, एक सेकंड, एक सेकंड भाई, पोटेंशियल नहीं, नहीं पावर ऑफ हाइड्रोजन यार, एक minute. What is the full form of pH? pH full form. Oh, sh-, oh, yeah, potential. हाँ वही कह रहा था मैं भी, मैं भी वही कह रहा था। चलो मेजर्स दी पीएच, बहुत मुश्किल चीज थी ये। मी measures the pH value, the pH value कहाँ पे इस्तेमाल हो सकता है जल्दी से बताइए भाई। Can be used in farming, चलो can be used in greenhouse, Farming लिख देते हैं, चलो थोड़ा बहुत और इलेबोरेट कर देना, to basically measure the acidity value और the pH value of the soil, इस तरीके से ना। चलो then we have moisture sensor. Moisture sensor, moisture sensor क्या करता होगा भाई? अल्लाह अकबर। सर अमर होटल में भी होता है, अमीर होटल मेजर द ड्राइनेस, नहीं भाई मॉइस्चर मेजर करता है। क्या फालतू सब्जेक्ट है यार। To measure the level of moisture किस जगह पे होता है मॉइस्चर, कहाँ पे हो सकता है भाई? ग्रीन हाउस सिस्टम में कर सकते हो बेटा, सॉइल के अंदर कर सकते हो, यूज्ड इन सॉइल। चलो then we have humidity sensor. Fifth class याद आ रही है। <laughs> चलो ह्यूमिडिटी सेंसर, ह्यूमिडिटी सेंसर क्या करता है भाई? ह्यूमिडिटी को मेजर, ये मत लिख देना बस अब, टू मेजर दी ह्यूमिडिटी होती क्या है? एयर की मॉइस्चर के बारे में बात हो रही होती है। To measure the level of. Ayesha बेटा अभी हार्डवेयर डिवाइसेस करनी है और दो मेन सवाल करवाने हैं और फीडबैक के बारे में गुफ्तगू करनी है आप लोगों से, तो हो जाएगा, बहुत टाइम है हमारे पास। So never heard of humidity, I live in a desert. Karachi आओ फिर पता चलेगा। To measure the level of moisture in air. Humidity sensor हो गया, बस लास्ट है फिर ख़त्म। फिर उसके बाद हम लोग थोड़ी बहुत किरांची नहीं होता बेटा, Karachi, Karachi. Precipitation, moisture is one sensor and humidity is to measure moisture. बेटा इन दी एयर की बात हो रही है ना। प्रेसिपिटेशन सेंसर, ये सब वो हैं जो कि आप लोगों के पास पेपर्स में मार्क्स स्कीम में एग्जामिनर ने लिख कर दिए हैं, तो पढ़ लो तो क्या जा रहा है आप लोगों का। ये पेपर 3 के सेंसर्स हैं बाय द वे। प्रेसिपिटेशन क्या होती है भाई? To measure the amount of rainfall, to measure the amount of rainfall. चलो दैट्स इट. बारिश के कतरे काउंट नहीं होते, इसके वो काउंट होता है कि कितनी मिलीलीटर्स में बारिश हुई है आप लोगों की। चलो भाई ये हो गया जी बेसिक आप लोगों की मिलीमीटर। अच्छा, टाइप्स ऑफ सेंसर्स और उनके यूजेस आप लोगों को पता होने चाहिए। आप लोगों से एग्जाम में सवाल कर सकता है, वो कोई पर्टिकुलर यूज बता देगा, वो आप लोगों से बोलेगा इसमें कौन सा सेंसर इस्तेमाल किया जाए, और ये सब चीज़ें जो है ना, अब आप लोगों का एक इसमें ऐसा सवाल आता है आप लोगों का सेंसर से रिलेटेड, वो बहुत ज़्यादा उसकी जो लाइक फिक्स क्वेश्चन नहीं है उसका। कहने का मकसद ये कि वो आपको एक कोई भी सिनेरियो दे देंगे और वो आप लोगों से बोलेंगे कि इसमें भाई monitoring Control System जो है वो किस तरीके से इसमें ये पर्टिकुलर काम करके देगा हम लोगों को, सही है। तो अब उसमें कोई भी सवाल हो सकता है आप लोगों के लिए। अब वो आप लोगों को कोई केक मैनेजमेंट सिस्टम दे दें भाई, कोई केक को मैनेज कर रहे हैं उसको monitoring कंट्रोल कर रहे हैं, या ग्रीन हाउस सिस्टम दे दें, तो अब मैं उसकी आपको एक मार्क्स स्कीम तो नहीं लिखवा सकता ना, राइट। तो अब आपको उसके बारे में खुद सोचना पड़ेगा। सोचना किस तरीके से पड़ेगा कि भाई अच्छा इस सिस्टम की अगर बात हो रही है जिसमें आपको फॉर एग्जाम्पल अगर हम बोलें तो ग्रीन हाउस सिस्टम या सॉइल मैनेजमेंट की आप लोगों को monitoring Control System में किस तरीके से हम लोगों की सॉइल मैनेज की जाएगी, सही है। अब ये तुम लोगों को सिनेरियो दे, सिनेरियो दे दिया, तब तुम लोगों को इस सिनेरियो में पता होना चाहिए कि कौन-कौन से तुम लोगों के सेंसर्स इसमें फिट हो रहे हैं, सही है, और हम लोग इन सेंसर से क्या करवा सकते हैं, और अगर ये वैल्यूज रीच हो जाएं तो हम लोगों का एक्चुएटर क्या करेगा। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं आप लोगों को पता होनी चाहिए, इस वजह से मैंने ये सारी तुम लोगों को लिखवाए हैं। चलो अब जरा हार्डवेयर डिवाइसेस के बारे में भी आप लोगों से सवाल करता है कि नेम और describe the hardware devices used in your monitoring control system, तो उसके बारे में जल्दी से लिख लेते हैं, और फिर आप लोगों का जो एक्चुअल एक क्वेश्चन आता है उसके मुझे थोड़ा बहुत तुम लोगों को समझाना है कि उसका आंसर किस तरीके से लिखते हैं। जल्दी से, उम्मीद है जल्दी से लिखने की भाई, उम्मीद। हार्डवेयर डिवाइसेस, चलो हार्डवेयर डिवाइसेस की बात करते हैं जरा, इसको हम बीच में ले आए भैया। जहन को म्यूट पे लगा के रिकॉर्ड कर रहा, हद हो गई तुम लोग यार, कैसे हो? तो रिकॉर्डेड लेक्चर्स नहीं दे रहे क्या? चलो मैं भी नहीं दूंगा अब से, डन। तुम लोग इस काबिल ही नहीं हो, किसी चीज़ के इस काबिल नहीं हो। क्या, क्या चीज़ एग्री करवाते कि I agree on this? <laughs> They are sir Zain की बात हो रही है। चलो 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 चलो, पहला हार्डवेयर डिवाइस। हाँ हाँ नहीं कर रहा, नहीं कर रहा भाई। चलो पहला hardware devices, the first one is ADC. ADC का काम क्या है भाई?
That's your analog to digital converter to convert. थोड़ा सा तेज करूंगा मैं, आप लोग को ऑलरेडी पता है सारी चीज़ें। To convert analog signals from a sensor from, uh, sir analog का मतलब क्या होता है? एनालॉग बेटा जो आपकी फिजिकल क्वांटिटीज होती है ना, जैसे वेव्स वगैरह हो गई आप लोगों की, साउंड की वेव्स हो गई हैं, इस तरीके की चीज़ों को एनालॉग डाटा कहते हैं हम लोग, जो फिजिकल वैल्यूज होती हैं, टेम्परेचर रीडिंग्स हो गई। To convert analog signals from a analog वो चीज़ होती है जो हम समझ सकते हैं, from a sensor to a digital value. Digital value वो होती है जो कंप्यूटर समझ सकता है। टू अ डिजिटल वैल्यू, बिल्कुल zeros and one, that can be recorded, that can be recorded. चलो एडीसी के बारे में बात हो गई। Then we have actuator. Second hardware device is your actuator. ऊपर लिख चुके हैं उसके बारे में, एग्जाम्पल मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। Turns the, अल्लाह अकबर, turns the sprinkler on or off. और भी एग्जांपल्स लिखना चाहो तो लिख सकते हो, it's all up to you. Then we have sensor. Sensors के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, तुम लोग लिख सकते हो। It measures a physical quantity, easily लिख सकते हो यहाँ पे। Then we have processor. Processor क्या करता है भाई? Process the value, process the value recorded by the sensors. Example लिखना चाहो इसको एक्सप्लेन कर सकते हो विद एग्जाम्पल। फॉर एग्जाम्पल कि अगर कोई रेंज चेक करना चाह रहे हो कि भाई वाटर लेवल की रेंज रीच हुई है या नहीं हुई है, तो जितनी लंबी कर सकते हो विद एग्जाम्पल्स कर सकते हो, आप लोगों को पूरी इजाज़त है, एग्जामिनर समझ सकते हो सब चीज़ों से। केबल, केबल क्या होता है? टू ट्रांसफर सिग्नल्स, सिग्नल्स को ट्रांसफर करने के लिए हम लोग केबल्स इस्तेमाल करते हैं। Then we have visible warning device, visible जो लाइट्स वगैरह होती है ना, या अलार्म सिस्टम हो गया। Visible warning device to give warning to humans, to give Warnings to you humans. बेटा इरमिना बस ऑलमोस्ट ख़त्म, ऑलमोस्ट ख़त्म, बस सिर्फ दो सवाल करवाने मुझे, एक फीडबैक का कॉन्सेप्ट है और एक जनरल क्वेश्चन है आप लोगों का। सही है, I hope it is done यहाँ तक। आप ज़रा आगे बढ़ते हैं, एक बेसिक क्वेश्चन, उसके बारे में बहुत गौर से सुन लो। एक ऐसे ही आप लोगों को रैंडम मार्क्स स्कीम बता रहा हूँ आप लोगों को किस तरीके से आंसर करने हैं ऐसे क्वेश्चंस, तो बहुत गौर से सुन लो। इसके आंसर आप लोगों ने खुद बनाने होंगे, सिनेरियो को जज करते हुए बनाने होंगे, तो थोड़ा बहुत सोच लेना। जो चीज़ मैं लिख रहा हूँ एग्जैक्ट सेम टू सेम छाप के मत आ जाना, इसको रट्टा मत लगा लेना तुम लोग, कोई बईद नहीं तुम लोगों से मुझे। सर प्रोसेसर Control System है या monitoring? बेटा दोनों में इस्तेमाल होगा। वैल्यूज़ को मेजर करना है, स्टोर करना है, स्टोर करना का काम भी प्रोसेसर ही करता है। सही है, वैल्यूज़ को मेजर करके कोई वार्निंग सिस्टम चलाना है आप लोगों ने या कोई डिस्प्ले करवाना है तो वही प्रोसेसर काम करेगा। सेंसर्स अकेला कुछ भी नहीं कर सकते, जैसे माउस अकेला कुछ भी नहीं है ना, कीबोर्ड अकेले कुछ भी नहीं कर सकता, Monitor अकेले कुछ भी नहीं है, कोई वैल्यू नहीं रखता, लेकिन जैसे ही प्रोसेसर को कनेक्ट कर दोगे तो वो सब इंटरकनेक्ट हो जाते हैं। चलो अब सवाल आप लोगों को किस तरीके से आता है सब जरा फोकस करेंगे मेरे साथ। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं आप लोगों से, वो आप लोगों से सवाल करता है कि how monitoring and control system, monitoring and control system, monitoring and control system will help achieve, will help achieve dot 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 question mark। चलो अब जरा सवाल को समझो पहले मेरे साथ। मैं इसके ऐसे आप लोगों को पॉइंट्स दे रहा हूँ जिससे आप लोग अपना आंसर खुद कंस्ट्रक्ट करोगे। फिर सुन लो मेरी चीज़ जो मैं बोलना चाह रहा हूँ, आंसर खुद कंस्ट्रक्ट करना है, जितनी डिटेल दे सकते हो अपने आंसर में दोगे, सोचोगे उसके बारे में और जवाब दोगे। सही है, सवाल को जरा गौर से समझो मेरे साथ। सवाल ये है आप लोगों का कि how monitoring system और control system will help achieve, कोई भी काम दे देंगे आप लोगों को। वो बोलेंगे सॉइल मैनेजमेंट सिस्टम, वो बोलेंगे सॉइल को मैनेज करना, वो बोलेंगे वाटर लेवल को मैनेज करना, वो बोलेंगे केक को कोई फैक्ट्री लगी हुई है, वो आपसे बोलेंगे किसी मिल्क की फैक्ट्री लगी हुई है, वो आप लोगों को बोल सकते हैं कोई स्विमिंग पूल का सिस्टम मैनेज करना है आप लोगों को। तो वो कोई भी आप लोगों को एग्जाम्पल दे सकते हैं, लिफ्ट बोल सकते हैं कि लिफ्ट के अंदर आप लोगों को कोई चीज़ अचीव करनी है। तो अब आप लोगों ने यहाँ पे सोचना है, क्या चीज़ सोचनी है, ज़रा मैं पॉइंट्स बता रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ आप लोगों ने नेम करने होंगे, लिस्ट डाउन, कोई भी आपको एक सर्टेन एनवायरनमेंट दे देंगे, बेहतरीन। अब देखो इसका मार्क्स, इसको वो समझो कि किस तरीके से आंसर कंस्ट्रक्ट करोगे। पहले पॉइंट में आप लोग लिखोगे इस सिस्टम को अचीव करने के लिए कितने सेंसर्स, कौन कौन से सेंसर्स आप लोग को चाहिए होंगे। Name of sensors, name of sensors. पहले, पहला पॉइंट आप लोगों का ये होना चाहिए, नेम ऑफ सेंसर्स यूज्ड, कौन कौन से आप लोगों के सेंसर्स इसमें इस्तेमाल करोगे आप लोग। देन वी हैव कि वो सेंसर्स क्या करेंगे। जैसे अगर तुमने लिखा कि भाई लिफ्ट सिस्टम है, तुमने बोला कि भाई लिफ्ट सिस्टम में I will use, uh, this particular system will use a pressure sensor, सही है। अब तुम सेकंड पॉइंट में क्या है कि ये सेंसर करेगा क्या, प्रेशर सेंसर करेगा क्या। बिल्कुल एक, एक टेम्पलेट आप लोगों को प्रोवाइड करूँ, उसके खुद आप, आप आंसर कंस्ट्रक्ट करोगे, सही है, ताकि किसी भी सवाल में प्रॉब्लम ना हो तुम लोग को। What will those sensor do, वो सेंसर करेंगे क्या जो आप लोगों ने लिस्ट डाउन किया। अगर फॉर एग्जांपल तुमने प्रेशर सेंसर लिखा, तुमने टेम्परेचर सेंसर लिखा, तुमने पीएच सेंसर लिखा, अब तुम बताओगे कि भाई temperature sensor will measure this value and the pH sensor will measure this value and this will be used for this particular reason. तुमने सारी चीजें बता दी उसको, सही है। We have to write for all sensors, बिल्कुल ऐसे ही बेटा, जितने सेंसर्स हैं उनका तुम लोगों ने बताना होगा कि भाई ये पर्टिकुलर सेंसर क्या करेगा। चलो, what will those sensors, sir ये बातों को वो वैल्यू प्रोसेस में प्रोसेस होंगी, सर ये बताएं कि वो सब पूरा बता रहा हूँ बेटा, टेंशन नहीं लो, पूरा आंसर बता रहा हूँ। Name of the sensors used, what will those sensors do, वो सेंसर्स करेंगे क्या। फिर उसके बाद आप लोगों को क्या लिखना है, आपने लिखना है सेंसर्स, these sensors, सारे जो सेंसर्स आप लोगों ने लिखे हैं, this point will not change, आप लोग इसी तरीके से लिखोगे, these sensors will read the values, will read the values, जो भी वैल्यूज आएंगी will read the values. कहाँ भेजेंगे जरा बताओ, सेंसर कहाँ पे डाटा भेजता है? Will read the value, गलत जवाब। सेंसर कहाँ डाटा भेजता है? प्रोसेसर में नहीं भेजता, गलत जवाब। प्रोसेसर मत बोलो, प्रोसेसर समझ ही नहीं सकता सेंसर की वैल्यूज को। एडीसी ये क्या है भाई? एसीडी, दानियल क्या हो गया बेटा? Analog converter digital, ADC, ADC sensors भेजते हैं डाटा किसको? एडीसी को भेजते हैं बेटा, एडीसी। पहले सेंसर्स की वैल्यूज को तो समझ सके कंप्यूटर। तो these sensors will read the value and send analog to digital converter, सही है। Will read the value and sends to ADC. Same to same point लिखना ही है आप लोगों ने। अच्छा, उसके बाद क्या लिखोगे? एडीसी का यूज बताओ, एडीसी क्या करता है, एडीसी का, एडीसी एक्चुअली करता क्या है? तो आप लोगों ने यहाँ पे बताना है कि ADC will convert the ADC will convert the analog signal, will convert the analog signal into digital signal, into digital signals, digital signals में कन्वर्ट करता है। हाँ लिख सकते हो, फॉर द कंप्यूटर लिख सकते हो। And then ADC sends data, किसको डाटा भेजेंगे? Sends data to microprocessor. ये प्रोसेसर लिख दो, that that works. आपकी मार्क्स की में माइक्रो प्रोसेसर यूज होता है तो I use microprocessor. ADC sends data to microprocessors, processors भी लिख सकते हो, कोई मसला नहीं। अच्छा, अगर monitoring control monitoring system होता, अगर monitoring system होता तो तुम लोग यहाँ पे एक लाइन और ऐड कर देते और बोलते कि भाई इसमें आप लोगों का जो जो भी रीडिंग्स है it will be displayed, that's it. तो ये आप लोगों का monitoring System का आंसर कंस्ट्रक्ट हो गया। अब अगर Control System है, Control System में एक और चीज़ होती है, एक तो सेंसर्स होते हैं, एक और चीज़ होती है। व्हाट्स द सेकंड थिंग? जल्दी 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 बताओ। अगर Control System है तो सेंसर्स होते हैं और दूसरी चीज़ क्या होती है Control System के अंदर? Actuators is the right answer. तो आप एक्चुएटर्स के बारे में लिखोगे, सेंसर्स के बारे में बात हो गई, दैट्स ए monitoring System. अब Control System के बारे में बात करेंगे। इफ Control System, तो अब तुम लोग यहाँ पे जो है अगर ये लिखना मत कि if control system, it's for you, it's a template. If control system, if right, बेटा ये सब आपने पॉइंट्स खुद कंस्ट्रक्ट करने दानियल। इफ कलर चेंज कर दूं यार, ठीक है ना, इतना क्या पढ़ोगे समझ आ जाएगा। इफ Control System, अगर Control System है तो क्या लिखोगे? Then microprocessor, microprocessor will compare the values with the range provided. जो भी रेंज आप लोगों को प्रोवाइड की हुई होगी, रेंज प्रोवाइडेड। फॉर एग्जांपल 50 लीटर से पानी नीचे नहीं जाना चाहिए या 50 लीटर से पानी ऊपर चला गया तो सही है। तो माइक्रो प्रोसेसर इसको कंपेयर करेगा, कंपेयर करने के बाद क्या करेगा? Micro processor will send signal. किसको सिग्नल भेजेगा? Micro processor will send signal. बताओ बेटा, एक्चुएटर को, बेहतरीन, will send signal to actuator. अच्छा, अब तुम लोग यहाँ पे एक्चुएटर तो लिख दिया, अब इसका पर्पस तुम लोगों ने बताना है। पर्पस क्या हो सकता है, अलग-अलग पर्पस हो सकते हैं इसके। फॉर एग्जांपल अगर वाटर लेवल है तो वाटर लेवल का एक्चुएटर का पर्पस क्या होगा, ये बताओ। बेहतरीन, स्प्रिंकलर सिस्टम ऑन कर दिया या पानी गेट ओपन कर दो कि वाटर लेवल डिक्रीज हो जाए, बेहतरीन, सही है। तो आपने उसको डिस्क्राइब करना है कि वो एक्चुएटर क्या करेगा, पर्पस ऑफ एन एक्चुएटर। अच्छा हाँ, क्या टास्क पूरा करेगा वो बताना है तुम लोगों ने। अच्छा, अब देन वी हैव, अ, अगर और आप लोगों को एक्चुएटर्स चाहिए तो और एक्चुएटर्स के, एक एक्चुएटर के बारे में पर्पस लिख दिया, अब दूसरा अगर कोई और एक्चुएटर है जो कि जैसे पीएच के बारे में भी बात कर रहे हो तो वो तुम लोग कंटिन्यू करते जाओगे, जितने एक्चुएटर्स होंगे उनका पर्पस लिखते जाओगे, सही है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इफ मोर टास्क, बेटा नौ मिनट की क्लास रहती है ना, पढ़ो भी, क्या हो गया, टेंशन क्यों ले रहे हो। इफ मोर टास्क, और टास्क है तो उसके बारे में भी लिखो। If more task needs to be done, needs to be done, then send signal to another actuator, then send signal to another actuator, और उसका पर्पस लिख दो, जो दूसरा एक्चुएटर है उसका purpose, purpose of an actuator. इस तरीके से आपने अपना पूरा आंसर को जो है वो कंस्ट्रक्ट करना है, सही है जी। अच्छा, अब एक जो है मैं आप लोगों को जल्दी से हम लोग ज़रा फीडबैक के बारे में बात कर लेते हैं और इसको ख़त्म करते हैं जल्दी से। इसको तो मैं कॉपी पेस्ट भी कर सकता हूँ, इसकी राइटिंग सही है। वेट, इसमें लिखने में टाइम ज़ाया नहीं होगा, मैं जल्दी से एक्सप्लेन करूँ तुम लोगों को ये, and then you guys can leave. हाँ, तुम लोगों के लिए ना, तुम लोगों को समझ आ जाए, दैट्स द मेन थिंग।
हम्म या यार पिंक कलर कौन इस्तेमाल करता था यार था। हाँ हाँ फ़र्क है भाई, ज़मीन आसमान का फ़र्क है भाई, क्यों नहीं होगा। इसको हम एक काम करें, wait let me try to fix this. Sir ये पूरा रहता बेटा, बस पढ़ना है, कुछ भी नहीं है। रायत घबरा क्यों जाते हो रायत, तुम क्या हो गया तुम्हें, इतनी घबराहट? Sir do you write with mouse? अल्लाह अकबर महादी, ये सवाल तो नहीं करते यार बेटा, माउस से कौन लिखेगा अल्लाह के बंदे, हद हो गई यार, ये भी सवाल सुनने को मिलना था। क्या मतलब है तुम माउस से लिखते हो? अल्लाह बचाए बेटा तुम्हें। सब आपकी राइटिंग को इनडायरेक्टली गंदा कह रहा है। अच्छा <laughs> बेटा ये सब पेन से लिखी हुई है यार, कैसे कैसी बातें करते हो। पेन बहुत महंगा है, क्या हो गया भाई, बारह हजार रुपये का आता है पूरा टैबलेट, बारह हजार रुपये का आ जाता है। चलो जल्दी से पढ़ते हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ फीडबैक, फीडबैक के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। चलो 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 कॉन्सेप्ट ऑफ फीडबैक भाई, फीडबैक क्या होता है? Feedback is a data which is collected from sensors and is analysed और यूज्ड एज इनपुट। अच्छा अच्छा भाई मैं दिलवा देता हूँ तुम लोगों को, हद हो गई। अच्छा भाई फीडबैक क्या होता है? इज द डाटा, उस डाटा को कहते हैं जो कि सेंसर से हम लोग कलेक्ट करते हैं ताकि हम कोई पर्टिकुलर एक्शन जो है वो परफॉर्म कर सकें। अच्छा, इंपॉर्टेंस ऑफ फीडबैक के बारे में वो आप लोगों से सवाल करता है कि फीडबैक इंपॉर्टेंट क्यों होता है। जल्दी से जरा पॉइंट्स को पढ़ते हैं फिर एक्सप्लेन करूंगा तुम लोगों को। To ensure that the system operates within the given criteria, क्या मतलब कि आप लोगों ने कोई अगर गिवन क्राइटेरिया दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल अगर मैंने क्राइटेरिया दिया हुआ है कि भाई मेरा वाटर लेवल जो है वो फिफ्टी लीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एक रैंडम एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो इसमें आप लोगों का जो है वो फीडबैक मैटर करेगा। जो सेंसर से डाटा हम लोग लेंगे वो हम उसको मेजर करेंगे, क्या if my water level is less than fifty then it's okay, अगर ज़्यादा हो गया तो फिर कोई पर्टिकुलर एक्शन मुझे परफॉर्म करना पड़ेगा। तो मेरे इनपुट को जो है मेरे बहुत ज़्यादा ऑल्टर करेगा और अफेक्ट करेगा, ठीक है। By enabling system output to affect subsequent system inputs, क्या मतलब है इसका कि आप लोगों की अगर फीडबैक के बारे में हम, अगर हम फीडबैक को इनेबल कर देते हैं तो दैट्स, उससे होता क्या है, आप लोगों की जो अपकमिंग इंस्ट्रक्शंस है ना वो उससे इफेक्ट होती हैं। अपकमिंग इंस्ट्रक्शंस मतलब अब आपने करना क्या है तो वो फीडबैक पर डिपेंड करेगा। जैसे अगर तुम लोग मुझे फीडबैक देते हो कि सर आप पिंक कलर मत इस्तेमाल करें, तो फिर मैं उसको चेंज करूंगा, तो मेरी जो अब नई इंस्ट्रक्शन होगी उसमें फिर वो चेंज हो जाएगा। तो एक रैंडम फीडबैक की एग्जाम्पल है। Thus enabling the system to automatically adjust conditions, तो जो भी आप लोगों की कंडीशंस हैं उसके मुताबिक आप लोगों का पूरा सिस्टम जो है वो एडजस्ट होता रहेगा। किसकी मदद से? बाय यूजिंग फीडबैक, फीडबैक की मदद से हो सकता है ये, सही है। अब वो आप लोगों से एक इंपॉर्टेंस के बारे में क्वेश्चन करता है और एक वो करता है फीडबैक का यूज। ये दो डिफरेंट क्वेश्चंस हैं, बहुत गौर से सुन लो इसके बारे में। तो ये फीडबैक का जो यूज है ना, तो ये हर सिनेरियो के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर तुम लोगों से मैंने अभी फीडबैक तुम लोगों से मांगा है तो वो मेरे नोट्स के बारे में हो सकता है, लेक्चर किस तरीके से लेके चलना है उसके बारे में हो सकता है। तो तुम लोगों का फीडबैक मेरे सिनेरियो में इट्स अ डिफरेंट सिनेरियो, एक बहुत अलग तुम लोग जो हो फीडबैक जो है उसका यूज है मेरा। अब अगर तुम लोग बात करो सॉइल के बारे में, उसमें फीडबैक की क्या जरूरत है, तो उसके मुताबिक तुम लोग बताओगे, सही है। तो कुछ यहाँ पे एक टेम्पलेट आप लोगों को दिया हुआ है, जरा टेम्पलेट पढ़ लो मेरे साथ। सेंसर विल कंटिन्यूअसली मेजर, अच्छा इसकी स्पेलिंग चेंज कर दूंगा मैं बाद में। सेंसर विल कंटिन्यूअसली मेजर, क्या चीज मेजर करेगा, क्या चीज मेजर करेगा वो सिनेरियो के ऊपर डिपेंड करेगा। जो भी आप लोगों को वो सिनेरियो देंगे तो वो उससे पूछेंगे कि भाई इस पर्टिकुलर सिनेरियो में आपके फीडबैक का क्या यूज है, तो तुम लोग बताओगे भाई sensor will measure the temperature values for example, ठीक है। Readings are sent to processor, जो भी रीडिंग्स होंगी वो प्रोसेसर को सेंड की जाएंगी, and it compares the reading with preset values. Preset values क्या होती हैं, जो मैंने तुम लोगों को अभी ऊपर लिखवाया कि वो पर्टिकुलर वैल्यूज जो मैं प्रोसेसर में डाल देता हूँ, मैंने उसको बता दी है कि जैसे कि मैंने अभी फिफ्टी लीटर जैसे बोली है, तो फिफ्टी लीटर इज माई प्रीसेट वैल्यू कि मैंने पहले से उसकी वैल्यू को सेट किया हुआ है। If readings out of range, अगर मेरी रेंज से बाहर है, देन एक्चुएटर विल डू, क्या चीज करेगा सिनेरियो के मुताबिक बताना है तुम लोगों को। फॉर एग्जांपल टेम्परेचर के बारे में बात हो रही थी तो तुम लोग क्या करोगे, एसी ऑन कर दोगे या कोई हीटर ऑन कर दोगे टेम्परेचर को मेंटेन रखने के लिए। Feedback will ensure that the reading remains in range, आप लोगों की जो रीडिंग्स है वो रेंज में ही रहें। तो that's the use of feedback, सही है। तो we are done with monitoring and control system. इसके कुछ पास पेपर्स के क्वेश्चंस हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में स्टार्टिंग में करके then we will focus on your bit manipulation, सही है। चलो that's it for you guys, आप लोग अब जा सकते हैं, इजाजत, अल्लाह हाफिज, टाटा, बाय बाय।